साथियों, देश के इतिहास में कभी-कभी ऐसे मोके आते हैं जब उस देश के नागिरिकों का एक फैसला अगले सेंकडों वर्षों का भविश्यताय करता है 2024 का ये चुनाव ऐसा ही बड़ा आउसर है ये कोई सामान ने चुनाव नहीं है आप याद करिये कितने दसकों से हमारे देश में जोड तोड वाली सरकारे चली रही थी गटबंदन की मजबूरियां हर किसी के अपने स्वार इस सब में देश का हेत पीछे छुट गए थे कॉंग्रेस के समय में गाउं गरीब पिसान मद्दोर महिलाएं युवानों इनका जीना मुश्टिल हो गया था हर दीन अखबारों में या तो गोटालों की खबरे चपती थी या आतंकी हमलों की खबरे आती थी लेकिन 2014 से देश में एक बड़े बदलाव की शुरुवात हुई दसों को बात देश को आप सब जागरुक मत जाताओं ने पूर्ण बहुमत वाली सरकार देश को दी आज भारत समंदर पर बड़े बड़े पूल बना रहा है आज भारत पहाडों में भी सुरंगे बना कर सीमा की सुरक्षा बढा रहा है अब जब अजबेर से मंदे भारत ट्रेन रप्तार भरती है तो विदेशी भी हरान हो जाते है अब राजस्तान में एक से बढ़कर एक एक्स्प्रेस वेब बन रहे है डेडिक्वेटेड फ्रेट कोरिडोर बन रहे है भाजपा के शासन में राजस्तान विकास की नई उचाई की और बढ़ रहा है